કથાવાચક જયા કિશોરી પોતાના જ પર્સને લઈને વિવાદમાં ઘેરાયા છે. સોશ્યલ મીડિયા પર ટ્રોલ થઈ રહ્યા છે. પર્સ ચામડામાંથી બનાવાયું હોવાનો આરોપ લગાવાયો. કેટલાક સોશિયલ મીડિયા યુઝર્સે તો આ બેગની કિંમત બે લાખ રૂપિયાથી વધુ હોવાનું કહીને એવો કટાક્ષ કર્યો કે મોહમાયા છોડવાની અને વૈરાગ્યની વાતો કરનાર આટલું મોંઘું પર્સ વાપરે છે. જો કે જયા કિશોરીએ આ તમામ આરોપોને પાયાવિહોણા ગણાવ્યા. સાથે જ તેમણે કહ્યું કે મેં ક્યારે મોહમાયા છોડવાની વાત નથી કરી. હું કોઈ સાધુ સંત કે સાધ્વી નથી, એક સામાન્ય યુવતી છું.
इस बारे में दो तीन चीजें मैं कहना चाहूंगी। अ, पहला तो जो बैग की बात है, bag is a customised bag, और जो सबसे पहली चीज लोग कह रहे हैं कि लेदर है, उसमें कहीं भी लेदर नहीं है। वो एक कस्टमाइज्ड बैग है और कस्टमाइज का मतलब कि आप अपनी मर्जी से बनवाते हैं, इसलिए मेरा नाम तक लिखा हुआ है उसमें कि मैंने अपना नाम, कि वो एक कस्टमाइज्ड बैग है, उसमें कहीं से भी कोई लेदर नहीं है। और मैं अपनी गारंटी ले सकती हूँ, पर मैं किसी कंपनी की कोई गारंटी नहीं लेती। पर मैंने ना कथा करने से पहले ना अभी, और मैं आगे की भी गारंटी लेती हूँ कि मैंने कभी लेदर यूज नहीं किया, ना मैं कभी करूंगी। तो पहली ये चीज। दूसरी, आप ने जो बात कही कि मोह माया से दूर, तो जो सच में जिन्होंने मेरी कथा अटेंड की होगी, जिन्होंने कथा सुनी होगी, उनको अच्छे से पता है कि मैं ये बात कभी नहीं कहती। मैं हमेशा एक बात कहती हूँ, और मैं आपको वो वीडियो भी जरूर दूंगी जो आप इसके साथ अटैच कर दीजिएगा, कि मैं कथा में कहती हूँ कि मैं आपसे कभी नहीं कह रही कि आप पैसे मत कमाइए, अरे सब मोह माया है, सब त्याग दो, हमने नहीं त्यागा तो हम आपको कैसे बोले। So I have been very clear day one से कि पहला, मैं कोई संत साधु साध्वी नहीं हूं, मैं एक नॉर्मल लड़की हूँ, नॉर्मल घर में रहती हूँ, परिवार के साथ रहती हूँ, आगे गृहस्थ जीवन पूर्ण रूप से जीना भी चाहती हूँ। अ, परिवार है, दोस्त है, रिश्तेदार है, जब खुशखबरी आती है तो हम सेलिब्रेट करते हैं, एंजॉय भी करते हैं, परिवार के साथ बाहर घूमने भी जाते हैं, यानी एक नॉर्मल लाइफ जीते हैं। और ये मैंने हमेशा से क्लियर रखा है। मैंने कभी नहीं बोला मैं साधु या संत साध्वी हूँ या मैंने वैराग्य ले लिया है या किसी को लेना चाहिए। यहाँ तक कि मैं यूथ से कहती हूँ कि आप मेहनत करिए, कमाइए, अपने आप को एक अच्छा जीवन दीजिए, अपने परिवार को अच्छा जीवन दीजिए, अपने सपने पूरे करिए। तो जिन्होंने सुना होगा उनको पता है कि मैंने ये बात बोली नहीं तो शायद मेरा जीवन कोई शौक नहीं है कह रहे इन्होंने ऐसा क्यों कहा, हमें तो त्यागने को कहती है। मैंने किसी को त्यागने को नहीं कहा। ब्रांड्स कोई ब्रांड्स देख के यूज नहीं करता। आप कहीं जाते हैं, आपको कुछ पसंद आता है, आप वो खरीदना चाहते हैं। आप अगर आज कई यूथ को देखेंगे, कुछ कहते हैं अरे मुझे वो जूता खरीदना है, मुझे बड़ा पसंद आया था, मुझे ये कपड़ा खरीदना है, मुझे बड़ा पसंद आया था। अगेन I will say, मैंने जैसा कहा, मैं भी आप जैसी ही हूँ कि अगर मैं कुछ काम कर रही हूँ और उसके बदले मुझे अगर कभी कोई चीज अच्छी लग जा रही है, हाँ मेरे कुछ प्रिंसिपल्स है जिसमें से एक ये है कि मैं लेदर यूज नहीं करती, कभी नहीं किया, तो मेरे कोई सामान में है भी नहीं, लेकिन अगर मुझे कोई चीज पसंद आई है तो मैं उसको खरीदती हूँ। अगर मुझे लग रहा है कि मैं खरीद सकती हूँ तो मैं जरूर उसे, और मेरे लिए नहीं, अपने परिवार के लिए भी, अपने दोस्तों के लिए भी।
अगेन I will say, जो मैंने आपको भी कहा कि मेहनत करिए, कमाइए, ताकि अपने परिवार को, अपने आसपास वालों को और खुद को एक अच्छा आरामदायक जीवन दे सके। लेकिन उसके साथ मेरा कनेक्शन हमेशा एक चीज से रहा, क्योंकि व्हाट आई हैव लर्न, जब गीता जी की भी हम बात करते हैं कि दुनिया का सबसे बड़ा आध्यात्मिक ज्ञान है भगवत गीता, पर दिया उस व्यक्ति को जा रहा है जो आगे जाके राजा बनेगा। भगवान ने अर्जुन से नहीं कहा था कि वो अपना ऐश्वर्य त्याग दे, वो जंगल चले जाए, वो वैराग्य ले ले। भगवान ने कहीं भी नहीं कहा। भगवान ने कहा अपना कर्म करते रहो। अब एक राजा है, क्या वो सोने के जेवर नहीं पहनते थे? क्या वो मुकुट नहीं पहनते थे? पर स्पिरिचुअलिटी, आध्यात्मिकता का असली अर्थ है कि आप चीजें खरीद सकते हैं, चीजें आपको ना खरीदे। वो लिमिट, वो बाउंड्री आध्यात्मिकता ने मुझे हमेशा दी है कि चीजें मुझे उतना परेशान ना करे, चीजें मुझे ना खरीद ले, परिस्थितियां खुशी या दुख ना तय करे। मैं जब कुछ नहीं था तब भी हम इतने ही खुश थे, और जब भगवान की कृपा से कुछ चीजें हैं तब भी हम उतने ही खुश हैं। चीजों से खुशी नहीं आती, पर एक आरामदायक जीवन आता है, जो सीख मैं आपको कथा में देती हूँ। तो अगर रियल में आप मेरी बात सुन के कहेंगे कि अरे ये हमें ये कहते, तो मैंने तो आपको मेहनत करने और पैसे कमाने कहा है, तो प्लीज आप वो करिए, rather than just trolling someone else. मुझे देखिए, मुझे नहीं पता ये, क्योंकि ये बैग बहुत सालों से है मेरे पास, अभी नहीं है। सो मुझे नहीं लगता कि ये अभी की कोई बात है। Whether it is some agenda, whether it is some paid PR negative publicity, कौन कर रहा है, क्यों कर रहा है, मुझे नहीं पता, क्योंकि ये बहुत पहले से है, बहुत पहले से। और यहाँ तक कि ऐसा नहीं पहली बार दिखा है, मैंने कई बार खुद पिक्चर्स अपलोड की। जब मैं एयरपोर्ट पे होती हूँ तो आप कई बार अपलोड करते हैं कि अरे फ्लाइट लेट हो गई, तो आप अपने लगेज का ही फोटो अपलोड करते हैं खुद का। कर... मैंने बहुत बार किया है, तो मुझे ऐसा लग रहा है कभी ये बात नहीं उठी, पर आज अचानक से ये बात उठना और एक ही बात पे बार बार जोर देना, जबकि एक स्टोरी पे भी आई हैव ऑलवेज क्लैरिफाइड कि नहीं है। लेकिन बस यही बात है कि ये वीडियो भी और वो स्टोरी भी सिर्फ उन लोगों के लिए है जो मुझे जानते हैं, जो मुझे पसंद करते हैं, जो शायद मुझ पे थोड़ा भरोसा करते हैं और जो शायद अभी मेरे बदले पे काफी बातें इंटरनेट पे कर भी रहे हैं। तो सिर्फ उनके लिए, ताकि उनको एक विश्वास आ सके कि हाँ, हम जिस पर विश्वास करते हैं वो सही है। बाकी उनके लिए नहीं जो मुझे नहीं समझना चाहते या मुझे नहीं पसंद करते, क्योंकि जो नहीं समझना चाहते, नहीं पसंद करते, आप उनको कितना भी कह लीजिए वो नहीं पसंद करेंगे। तो मैं जबरदस्ती नहीं कर सकती, पर ये वीडियो सिर्फ उनके लिए जो प्यार करते हैं मुझसे कि मैं आपको धोखा नहीं दूंगी। मैंने 22 साल पहले कार्य शुरू किया था, मैं इतनी बेवकूफ नहीं हूं कि मैं उस 22 साल की तपस्या, भक्ति को ऐसे जाया जाने दूंगी। तो कथा करने से पहले भी मैंने ऐसी चीजें यूज नहीं की थी, कथा करते वक्त भी, और आगे की अपनी तो गारंटी दे सकती हूँ कि मैं नहीं करूंगी। So it is purely a customised fabric based bag. बस अब धन की बात तो मैंने जब क्लियर कर ही दिया है कि मैं साध्वी, संत, साधु नहीं हूं तो आप क्यों मुझे उस पेडेस्टल पे बैठाएंगे कि अरे आप तो संत हैं, आप मैं नहीं हूं संत, मैं आप जैसी बच्ची हूं, जैसे आपके घर के बच्चे हैं, बिल्कुल वैसी हूं, परिवार के साथ रहती हूं। So I think it's high time, और ये मैंने बहुत इंटरव्यूज में कंटिन्यूअसली बोला है, तो जिनको समझना होगा वो समझ जाएंगे और नहीं तो आप कितनों को बार बार सफाई देंगे। मुझे नहीं, क्योंकि मुझे ये बात इसलिए लग रही है क्योंकि अचानक कैसे जो बात, जो चीज मेरे पास इतने समय से है, जो चीज सबको दिख रही है, लेकिन अचानक से उस चीज के ऊपर बात उठाना और क्लैरिफाई करने के बाद भी करते रहना और ऐसे ऐसे पेजेस का इसको अपलोड करना जिनका शायद बहुत समय से, हमेशा से जो सनातनी है वो टारगेट में रहे हैं। बिकॉज जब हमने उनके पेजेस को सर्च किया, जो हमारी सोशल मीडिया एजेंसी है वो सर्च कर रही है, तो बैक टू बैक देख रहे हैं कि जब भी कोई सनातनी कोई अच्छा कार्य करने का कोशिश करता है वो उन्हीं को टारगेट करते हैं। वो जानबूझ के ऐसी चीजें उठा के लाते हैं जो उनके काम से जुड़ी नहीं है, कि वो क्या बोलते हैं, वो आ, कितने लोगों तक अपनी बात पहुंचाते हैं, भगवान की बात पहुंचाते हैं, वो उनका क्वेश्चनिंग नहीं है। पर पर्सनल लाइफ में क्या है वो ज्यादा उनका क्वेश्चनिंग होता है। और सिर्फ मेरा नहीं, जो भी सनातन धर्म को अच्छा काम करने की कोशिश कर रहे हैं, so innumerous pages have uploaded जिनका कोई लेना देना नहीं है स्पिरिचुअलिटी से, they have uploaded things on spirituality, जिनका इनसे पहले शायद अगर पोस्ट देखा जाए तो आई वुड से ऐसे पोस्ट हैं जो सोसाइटी को एक्चुअली खराब करने का काम करते हैं, पर अचानक से now they have changed and उनको सोसाइटी बेहतर करने पर काम करना है। सो अगेन इसीलिए मैंने कहा कि मैं उन लोगों को नहीं समझा सकती और उनके लिए ये वीडियो है भी नहीं, ये सिर्फ उनके लिए है जो समझना चाहते हैं, ये उनके लिए है जो मुझे प्यार करते हैं, जो मुझ पे विश्वास करते हैं। तो आप विश्वास करिए, मैंने आपका विश्वास नहीं तोड़ा है। मैंने पहली बात तो खुद डिलीट क्यों करूंगी, मैंने अपलोड ही नहीं किया था। तो हम चंडीगढ़ में थे, बी प्राक जी ने, एक बहुत अच्छे कथाकार हैं इंद्रेश जी, उनकी कथा कराई थी और हमें निमंत्रण भेजा था कि हम भी उस कथा में एक हिस्सा बने, और मैं उसी कथा को सुनने के लिए गई हुई थी। और मैं वापस आ रही थी तो एयरपोर्ट पे कोई एक व्यक्ति खड़ा था जिसने वीडियो बनाया, आप देखेंगे भी अगर वीडियो में, तो मैंने उनको, वो मुझे नमस्ते शायद कर रहे थे, तो मैंने उनको स्माइल भी किया और उन्होंने कहा मीडिया से है, तो मैंने इसलिए कोई क्वेश्चन नहीं किया और मैं चली गई। उन्होंने ही वो वीडियो अपलोड किया कि चंडीगढ़ में किशोरी जी आई हुई थी। एंड देन आई थिंक जो रिएक्शन हुआ या जो भी हुआ उसके बाद वो डर के मारे शायद उन्होंने कुछ डिलीट कर दिया होगा। और लोग कह रहे हैं कि मैंने पहले वीडियो अपलोड किया और मैंने डिलीट किया। तो अगर आप अगेन मेरे पेज पे जाएंगे तो मेरे पेज का एक ग्रिड है, एक थीम है, और वो थीम है, पहला पोस्ट कोट्स होते हैं, दूसरा मोटिवेशनल रील्स होती है, तीसरा कथा की रील्स होती है। मैं इसके अलावा और कुछ नहीं डालती। तो मैं ऐसी चीज कभी नहीं डालती जो मैंने डाला नहीं, मैं वो डिलीट क्यों करूंगी। तो आप अगर ये भी सोच रहे हैं कि ठीक है हम आपकी सारी बात मान जाते हैं लेकिन आपने डिलीट क्यों किया, तो ये मैंने वो वीडियो कभी अपलोड नहीं किया। आई डोंट नो वो कौन सा मीडिया हाउस है जो उस दिन एयरपोर्ट पे था, पर एक ही व्यक्ति था जिसने वो वीडियो बनाया था ये कह करके हम मीडिया से है, तो उन्होंने ही डाला और उन्होंने ही अपलोड किया, नहीं किया, डिलीट किया, आई हैव जीरो आइडिया, पर मैंने नहीं किया।